नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे experimental verification of Newton's law of cooling की। एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन में क्या मतलब है कि एक्सपेरिमेंट करके देखेंगे कि किस तरह से न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग जो है वेरीफाई होता है एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू। उससे पहले जो न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग का हमने एक एक्सप्रेशन निकाला था तो वो आपको याद होना चाहिए। कौन सा एक्सप्रेशन निकाला था हमने? ये निकाला था जो हमारा dt था इसके डिवाइड में t माइनस टी ओ, ये बॉडी का टेम्परेचर, ये सराउंडिंग का टेम्परेचर, इससे माइनस किया था, यानी कि ये टेम्परेचर डिफरेंस था बॉडी और सराउंडिंग के बीच का। और इसी तरह से इसके इक्वल टू में अगर हम बात करें वहां पे क्या था, के डी टी था। फिर इनको इंटीग्रेट कर दिया गया था। इंटीग्रेट करने के बाद जब आप इनको इंटीग्रेट कर देंगे तो यहाँ पे ये क्या आ जाता है, ये आ जाता है log E T minus T O, ये आ जाता है, यानी कि यहाँ पे log E बनता है, इक्वल टू ये बनता है माइनस के टी, क्योंकि टाइम लिमिट में हम इंटीग्रेट करते हैं या टेम्परेचर लिमिट में करते हैं, ये पीछे हम कर चुके हैं, पिछले लेक्चर आप हमारा देख सकते हैं। प्लस एक कांस्टेंट सी आ गया। अब ये जो फॉर्म बनती है ये हमारी फॉर्म बनती है एक तरह की y equal to M x plus C की फॉर्म बनती है। और y equal to M x plus C की फॉर्म क्या है, ये एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म है कि ये एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है। अगर हमारा ये जो ग्राफ है, ये जो फॉर्म बनती है हमारी जो हमने निकाली, अगर इसके अंदर जो ग्राफ है हमारा स्ट्रेट लाइन बन जाता है तो वहां पर ये हमारा एक्सपेरिमेंट जो है प्रूव हो जाता है कि जो न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग है उसको हम कैसे प्रूव कर सकते हैं। अगर ये जो एक्सप्रेशन है, ये जो इक्वेशन है, अगर ये स्ट्रेट लाइन बन जाती है इनके बीच में, log E T minus T O की बात करें और जो हमारा जो हमारा टाइम है उसके बीच में बात करें, यानी कि इक्वल टू जो टाइम है, तो इन दोनों के बीच में स्ट्रेट लाइन आनी चाहिए, तभी वो हमारा प्रूव माना जाएगा। तो इसी के बेस पर ये जो पूरा एक्सपेरिमेंट है किया गया है, इसके अंदर हमें लेना क्या है, हमें एक इस तरह का वेसल ले लेना है, इस तरह का, और यहाँ पर ये वाटर ले लेना है। ये जो इस शेप का वेसल है और ये जो है हमने ये नीले कलर के अंदर दिखाया है, ये है वाटर। डबल वाल्ड आप इसको वेसल कह सकते हैं, जैसे एक वाल ये हो गई, एक वाल ये हो गई, एक वाल ये, एक वाल ये, तो ये दोनों वाल्स के बीच में यहाँ पर ये सारा वाटर है, ये जो सारा वाटर है यहाँ पर इस तरह से आपको लेना है। अब यहाँ पर एक थर्मोमीटर भी लगाना है, उसका हमें टेम्परेचर भी चेक करना है, यानी कि सराउंडिंग का टेम्परेचर अब ये है, ये सराउंडेड है। अब इसके अंदर बीच में हमें एक सस्पेंडेड करना है कैलोरीमीटर। कैलोरीमीटर हमारा कॉपर का बना होता है और इसकी वाल्स को, ये जो वाल्स हैं इसकी, इसको ब्लैक कलर कर देना है। ये जो वाल्स हैं इसकी, तो ब्लैक कलर आप इसको कर देंगे, तो ये हो गई हमारी ब्लैक कलर वाल इसकी कैलोरीमीटर की। ये जो सारी, ये हमें ब्लैक कलर के साथ पेंट कर देनी है। उसके बाद जो है इसके अंदर कुछ अमाउंट ऑफ वाटर आपको फिल कर लेनी है, लगभग टू बाई थ्री टाइम कह सकते हैं आप इसकी वॉल्यूम का आपने इसके अंदर फिल कर लिया। उसके बाद इसको आप इंसुलेटेड कवर के साथ पूरे वेसल को और इसको जो हमारा कैलोरीमीटर है अच्छी तरह से इसको एक ढक्कन लगा देंगे, इंसुलेटेड ढक्कन, ताकि लॉस ना हो कोई हीट का।
और इसके अंदर जो है हम एक थर्मोमीटर और एक स्टीरर का यूज करेंगे। अब ये जो थर्मोमीटर है ये किसके काम आएगा, ये वाटर का टेम्परेचर मापने के काम आएगा। ये स्टीरर किसके काम आता है, ये क्या करता है, घुमा घूमता रहता है और इसको घोलता रहता है, तो ये स्टीर करने के काम आएगा। तो ये दोनों चीजें इसके अंदर लगानी है। और एक जो है हमें जो थर्ड हमारा थर्मोमीटर है, ये सेकंड जो थर्मोमीटर है यहाँ पर लगा लेना है। और ये जो थर्मोमीटर है ये किसका टेम्परेचर चेक करेगा, ये इस वाटर का यानी कि सराउंडिंग का टेम्परेचर चेक करेगा। अब हमें क्या करना है, पहले तो हमें सराउंडिंग का टेम्परेचर ही चेक कर लेना है। वो हम मान लेते हैं कि टी ओ है, वो सराउंडिंग का टेम्परेचर जो है टी ओ टी जीरो कुछ भी बोल लीजिए, ये हमने सराउंडिंग का टेम्परेचर यहाँ पर नोट कर लिया। अब हमने क्या करना है, इस वेसल के अंदर जो पानी है इसको गर्म करना है। कितना गर्म करना है, लगभग जो है above 40 degree Celsius, above 40 degree Celsius then surrounding, जितना भी सराउंडिंग का टेम्परेचर है जो कि हमने इस टेम्परेचर इस थर्मोमीटर से मापा है यानी कि इससे, तो ये जो है इससे जो है हमारा 40 डिग्री सेल्सियस ज्यादा होना चाहिए लगभग। तो हम इसको गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद जो है वहां पर हम उसको स्टॉप कर देंगे और इसके अंदर जो है उसके बाद हम अपने स्टॉप वॉच को स्टार्ट करेंगे और इसकी रीडिंग को लेना स्टार्ट करेंगे। वहां पर हमने इसको रखकर छोड़ दिया, गर्म करके इसके अंदर डाल दिया और यहाँ पर छोड़ दिया इसको। अब क्या होगा, हमें अपनी वॉच के अंदर एवरी वन मिनट का आप इंटरवल ले सकते हैं या एवरी टू मिनट का इंटरवल ले सकते हैं या कितना भी आप ले लीजिए, लगभग एक या दो मिनट का हम लेते हैं। तो एक मिनट या दो मिनट के टाइम इंटरवल के बाद आपको इसके अंदर रीडिंग मापती रहनी है। रीडिंग मापती रहनी है यानी कि सराउंडिंग का टेम्परेचर और जो बॉडी का टेम्परेचर है वो टेम्परेचर डिफरेंस जो है हर एक मिनट पर आपके पास आता रहेगा, या कहें कि टी माइनस जो टी ओ है वो आपके पास आता रहेगा, ये वैल्यू आता रहेगी। अभी हमने जो एक्सप्रेशन निकाला था वो एक्सप्रेशन क्या था हमारे पास, log E T minus T O equal to minus K T plus C, यही था। अब टी माइनस टी ओ की वैल्यू आपके पास आ रही है, टाइम की वैल्यू को आप नोट कर ही रहे हैं। तो इस तरह से अगर आप इन दोनों के बीच में अब एक ग्राफ बनाते हैं, जब आप एक ग्राफ बनाते हैं तो आपको एक, जैसे कि मान लीजिए हम एक वर्टिकल लाइन और एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे, ये हमारी टी की लाइन टाइम की लाइन हो गई, और ये जो लाइन है ये क्या होगी हमारी log E T minus T O की लाइन हो जाएगी। तो ये दो लाइनों के बीच में हमारा ग्राफ बनेगा और ये जो ग्राफ बनेगा आपको जो है अलग अलग तरह से पॉइंट मिलेंगे। ये देखिए यहाँ पे ये माइनस के टी है log E T minus T O, और आपको एक ग्राफ तो मिलेगा लेकिन वो नेगेटिव स्लोप की तरफ मिलेगा, इस तरह से मिलेगा जैसे कि हमने यहाँ पर दिखाया है एक नेगेटिव स्लोप का ग्राफ। तो यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइम के अंदर जब आप पॉइंट को मिलाएंगे ये पॉइंट्स इस तरह से मिलेंगे, और जब इन पॉइंट्स को मिलाएंगे तो एक इस तरह का ग्राफ मिलेगा जो कि आपको नेगेटिव स्लोप के साथ मिलेगा।
लेकिन ये स्ट्रेट लाइन तो है, तो स्ट्रेट लाइन जो है हैविंग ए नेगेटिव स्लोप जो है, तो यही जो है हमारा प्रूव करता है न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग को, यानी कि y equal to M x plus C जो हमने बात की थी स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन की तरह है ये। तो अगर ये प्रूव हो जाता है कि स्ट्रेट लाइन ही आएगी तो यानी कि ये प्रूव हो गया है। अब इसके अंदर ये वैल्यू किस तरह से आएगी, यानी कि एक मिनट है मान लीजिए, यहाँ पे आपने मिनट वाइज जो है इस तरह से इंटरवल ले लेने हैं। मान लीजिए यहाँ पे आपने स्टार्टिंग के अंदर जो है एक मिनट, एक मिनट का, यहाँ दो मिनट है या तीन मिनट है, चार मिनट है, पाँच मिनट है, और ये टेम्परेचर फॉल हो रहा है। मान लीजिए यहाँ पे पचास है, यहाँ पे चालीस है, यहाँ पे थर्टी है, यहाँ पे ट्वेंटी है, यहाँ पे टेन है, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आपने लिया हो वैल्यू, अगर मान लेते हैं एग्जाम्पल की तरह है कि आप इसको समझ सकें, यहाँ फोर्टी है, यहाँ फिफ्टी है, इस तरह से। तो एक मिनट पे फिफ्टी मिला, टू मिनट पे फोर्टी मिला, तीन मिनट पे थर्टी मिला, फोर मिनट पे ट्वेंटी, इस तरह से पॉइंट आपको मिलेंगे। जब उनको मिलाएंगे एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी। ये ये जो वैल्यू है सिर्फ एग्जाम्पल के लिए हमने ली है, तो ये जो है आपको एक्सपेरिमेंटली करनी पड़ेगी, नोट करनी पड़ेगी। तो इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन, कहने का मतलब क्या है कि एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी लेकिन नेगेटिव स्लोप के साथ मिलेगी। तो इसीलिए जो ये स्ट्रेट लाइन है ये प्रूव कर देती है कि न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग को, कि ये इसका जो है नेगेटिव स्लोप होगा, और न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग को इस तरह से प्रूव किया जा सकता है कि न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग क्या कहता है कि जो rate of fall of temperature है किसी भी बॉडी का, जो बॉडी का बात की हमने, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है difference of temperature between the body and the surrounding. और जो टेम्परेचर डिफरेंस है चालीस डिग्री सेल्सियस से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो वो बात की है। तो वो हमने पीछे लेक्चर्स में ये पूरा पढ़ा है, तो वो आप हमारे लेक्चर देख सकते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।